तो गाइस स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं NXT stand and deliver 2023 के बारे में। और यहाँ पर हम जानते हैं रसलमेनिया वीकेंड बिल्कुल स्टार्ट हो चुका है और हम जानते हैं कि रसलमेनिया भाई टू नाइट्स की होती है, तो उससे पहले टेक ओवर भी होता है, यानी कि एनएक्सटी का भी यहाँ पर पेपर भी होता है और बिल्कुल इस बार भी हमें देखने को मिलने वाला है स्टैंड एंड डिलीवर। तो उसी के यहाँ पर मैं आपको डेट एंड टाइमिंग बताने वाला हूँ। तो अगर मैं आपको यहाँ पर स्टैंड एंड डिलीवर की डेट बताऊँ तो ये हमें देखने को मिलेगा एक अप्रैल को। अब आप यहाँ पर सोचोगे कि एक और दो अप्रैल को तो यहाँ पर रसलमेनिया ही आने वाली है, तो यहाँ पर ये जो फर्स्ट नाइट होगी रसलमेनिया की उसके पहले यहाँ पर होने वाला है। यानी कि मैं आपको अगर इंडिया की यहाँ पर डेट बताऊँ, यानी कि टाइमिंग आपको बताऊँ यहाँ पर इंडिया की, तो एक अप्रैल यहाँ पर इंडिया की टाइमिंग है और रात को देखने को मिलेगा साढ़े नौ बजे से, क्योंकि यहाँ पर सेम डेट है यूएसए के अंदर भी, तो यहाँ पर वो टेक ओवर को कराएंगे सुबह के टाइम शायद या फिर दिन के टाइम, और बाद में उसी दिन रात को यहाँ पर रसलमेनिया होने वाला है। तो इंडिया की यहाँ पर टाइमिंग है वो है यहाँ पर एक अप्रैल और साढ़े नौ बजे देखने को मिलेगा रात को सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क के ऊपर। तो टेक ओवर भी हमें लाइव देखने को मिलने वाला है। वैसे लास्ट ईयर भी यहाँ पर रात को ही हुआ था, तो एक अलग ही यहाँ पर एक्सपीरियंस होता है जब भी डब्ल्यू डब्ल्यू का कोई भी शो यहाँ पर रात के टाइम आता है तो उसको देखने में मतलब एक अलग ही मज़ा आता है कि भाई आराम से यहाँ पर रात को देखेंगे शो। तो साढ़े नौ बजे आएगा और बिल्कुल यहाँ पर दो तीन घंटे का वो शो होगा। और मैचेस के यहाँ पर हम बात करें तो डब्ल्यू डब्ल्यू ने यहाँ पर कमाल कमाल के मैचेस बुक किए हैं। एक लैडर मैच हमें देखने को मिलेगा, फेटल फाइव भी मैच होने वाला है, जॉनी गार्गेनो भी यहाँ पर जा चुके हैं एनएक्सटी के अंदर, तो अच्छे अच्छे मैचेस होने वाले हैं। जो मेन इवेंट है बिल्कुल ब्रॉन ब्रेकर और कार्मेलो हेस का एक बड़ा मैच हमें देखने को मिलेगा एनएक्सटी चैंपियनशिप के लिए। तो कमाल का टेक ओवर होने वाला है। मैं इसके लिए पर्सनली यहाँ पर एक्साइटेड हूँ। कमेंट करके आप लोग मुझे बताना कि आप यहाँ पर NXT stand and deliver के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड हो, किस मैच के लिए एक्साइटेड हो, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक जरूर कर देना और फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना अपने परिवार के। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।